जय गुरु जी संगत जी। जय गुरु जी संगत जी, जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ जाइए। जब तक संगत जुड़ रही है तब तक हम आ, मंत्र जाप शुरू कर लेते हैं। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, अनंतम शुक्राना मेरे गुरु जी, लख लख शुक्राना गुरु जी महाराज का। आ, सारी संगत जल्दी जल्दी से जुड़ जाइए। थोड़ा सा पहले आ गई हूँ सो that आराम से संगत जुड़ सके और आप आगे लिंक भी शेयर कर सकते हैं। सारी संगत को जय गुरु जी और जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ जाइए। और सबसे पहले गुरु जी महाराज का बहुत बहुत शुक्राना, अनंतम शुक्राना जो उन्होंने सेवा बख्शी है। गुरु जी आपका बहुत बहुत शुक्राना। और सारी संगत को, प्यारी संगत को जय Guru ji and happy Holi, wish you all a very very happy Holi in advance. जी हाँ, होली आने वाली है, एक दो दिन ही रह गए हैं, सो सबको होली की बहुत बहुत मुबारक हो। आ, जल्दी जल्दी से लाइव आ जाइए। सबको जय गुरु जी, प्यारी संगत को जय गुरु जी। जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ जाइए संगत जी।
गुरु जी का हम जितना शुक्राना करें उतना कम है और कभी-कभी तो वर्ड्स ही नहीं मिलते कि हम क्या बोलें। आज मैं गुरु जी से ये बोल रही थी कि गुरु जी हम क्या ही आपके बारे में बोल सकते हैं, हम क्या गुणगान कर सकते हैं, ये हमें खुद को नहीं पता और कभी-कभी वर्ड्स नहीं मिलते कि हम गुरु जी के लिए क्या बोलें, क्योंकि जब हम गुरु जी से जुड़ते हैं तो एवरीडे सत्संग ये सब जानते हैं। एक छोटा बच्चा भी जानता है कि गुरु जी जो कल्याण करते हैं, गुरु जी महाराज हर हर पल ब्लेसिंग्स देते हैं और हमारी सोच से बहुत आगे गुरु जी की सोच होती है। गुरु जी की जो फ्यूचर, क्योंकि गुरु जी की दूरदृष्टि है वो देख सकते हैं और हम नहीं देख सकते। तभी हमें गुरु जी महाराज कहते हैं कि हम ज़्यादा दिमाग ना लगाएं और जैसे जैसे गुरु जी महाराज बोल रहे हैं हम वैसे वैसे चलते जाएं। सो अनंतम शुक्राना गुरु जी कि आप हर पल हमारे साथ रहते हो और हमारी टेक केयर करते हो। और जय गुरु जी, सबको जय गुरु जी। मोनिका आंटी जय गुरु जी, रितु आंटी जय गुरु जी, सुनीता आंटी जय गुरु जी और प्रवीण अंकल जय गुरु जी, सबको जय गुरु जी। तो मैं ये बता रही थी कि जब हम गुरु जी से जुड़ते हैं, आ, हमें लगता है हम जुड़ते हैं, पर गुरु जी महाराज जोड़ते हैं। हाँ जी बिल्कुल, गुरु जी महाराज हमें जोड़ते हैं और सिलेक्टेड जिसे कहते हैं ना कि गुरु जी महाराज हमें सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि देखिए इतनी करोड़ों दुनिया में से, इतनी करोड़ों लाखों जनता में से गुरु जी महाराज कैसे, उनको पता है कि, और जोड़ना भी कब है, किस समय है, ये भी गुरु जी महाराज को पता है। तो जो संगत जुड़ रही है, आ, मैं दोबारा से बोल रही हूँ, सबको जय गुरु जी और सबको हैप्पी होली इन एडवांस। रंगों का त्यौहार है और आ, जब मैं गुरु जी महाराज के पास बैठी थी तो बड़ा ही आ, प्यारा गुरु जी ने थॉट माइंड में डाला कि गुरु जी ने बताया कि कैसे हम लोग त्यौहार मनाते हैं, रंगों का त्यौहार, कलर्स you know, और रंग का मतलब एक किस्म का it's about unity है ना। होली पे कि हम एक दूसरे को रंग लगाते हैं तो it's about unity कि हम कनेक्ट कर रहे हैं, हम प्यार से एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। हमें चेहरा नहीं पता कि किसका क्या है, क्योंकि रंग लगने के बाद चेहरे नहीं नज़र आते, सिर्फ रंग नज़र आता है। तो इसका मतलब गुरुजी ने बड़े प्यार से दिखाया कि रंग, रंग मतलब उस टाइम पे प्यार, ठीक है, कि वो नज़र आता है, चेहरा नहीं नज़र आता। तो गुरुजी को भी हमारी सिर्फ सोल नज़र आती है, ठीक है, चेहरा नहीं नज़र आता, उनको भी हमारी सोल अंदर से नज़र आती है। सो अनंतम शुक्राना गुरुजी का। तो गुरुजी ने ये भाव बहुत अच्छा डाला कि होली का क्या मतलब है कि लव। और आजकल क्या होता है कि हम हर इंसान दूसरे इंसान को you know चाहता है कि हम अपना रंग you know मतलब हम दूसरे <laughs> के को गाइड करें और दूसरे को सोचे कि हाँ ऐसा है, ये है, वो है, ठीक है। लेकिन आ, हम मिल के नहीं रहना चाहते, हम एक दूसरे को, तभी ये सब चीज़ें यूनिटी और ये प्यार और वो पहले जैसे त्यौहार ये सब नहीं रह गया है।
तो गुरुजी महाराज हमें उस इस समय पे आके ये गाइड करते हैं। आ, कहते हैं कि होली आ, क्यों मनाई जाती है? होली इसीलिए मनाई जाती है, आ, पहले तो आ, बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत के लिए मनाई जाती है, और दूसरा ये कि ये रंगों का त्यौहार है, ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज, ठीक है, यहाँ से चेंज शुरू हो जाता है। और दूसरी बात ये, कृष्ण जी होली मनाया करते थे, तो ये रीत चली आ रही है, तो सारा कुछ है प्यार, you know. और सिर्फ जैसे मैं बात कर रही थी कि रंग ही रंग दिखाई देते हैं, चेहरे नहीं दिखाई देते, वही असली होली है कि हम सब रंग में रंग जाएँ। और सबसे बड़ी बात कि हम सब हम सब गुरु जी के रंग में रंग जाएं, उनके प्यार में रंग जाएं और भक्ति में, या जैसे मर्ज़ी कह लीजिए, जैसे भी मर्ज़ी कह लीजिए, वो सच्ची होली है। तो एक थॉट बड़ा ही प्यारा गुरु जी ने आज बताया कि <clears throat> आप कहते हैं कि प्रकृति में सब कुछ बड़ा ही सुंदर है, बहुत सुंदर है। नीलम आंटी जय गुरु जी, <clears throat> बहुत सुंदर सब कुछ, ठीक है। और परमात्मा ने ये सृष्टि रची है, ठीक है। अब आप छोटी चीज़ बड़ी चीज़ कुछ भी आप ले लीजिए, आप एक फूल ले लीजिए, ठीक है, आप उसको टच करते हैं तो वो अपनी महक देता है, है ना। कोई भी फूल ले लीजिए, आप गुलाब का ले लीजिए, आप गेंदे का ले लीजिए, या आप छोटा सा वो चमेली का फूल ले लीजिए, अगर आप उसको टच करेंगे तो उसमें से आपको आपके हाथों में महक आती रहेगी। तो ये प्र, प्रकृति है। आप केसर को टच करते हैं तो वो अपना रंग छोड़ देता है, ठीक है। ऐसे ही एवरीथिंग इन नेचर, वो कुछ ना कुछ आपको प्रोवाइड कर रही है। आप सूरज आपको रोशनी दे रहा है, आपको गर्मी दे रहा है, आपको रोशनी दे रहा है, है ना। सूरज कुछ ना कुछ आपको एक लाइट दे रहा है ना। अगर सूरज नहीं उगेगा तो सुबह नहीं होएगी। चांद आपको ठंडक का एहसास दे रहा है, ठीक है, कि इतनी अंधेरी रात है लेकिन चांद चमक रहा है, वो आपको ठंडक दे रहा है और दिखा रहा है कि हाँ जितनी मर्ज़ी अंधेरी रात हो लेकिन चांद फिर भी चमकता है, है ना। तारे भी यही चीज़। Similarly similarly everything in nature, आप कुछ भी ले लीजिए, एक्स वाई जेड, बादल हैं वो पानी बरसा रहे हैं, फूल हैं वो खुशबू दे रहे हैं, चंदन चंदन की जो लकड़ी है अगर आप उसको टच करते हैं तो आपके कितनी महक, हर जगह महक ही महक है। आज गुरुजी महाराज ने मुझ मतलब I was overwhelmed जब गुरुजी ये हमको पता नहीं कैसे वो हमें बताते हैं कि everything in nature is providing you something. आपको नेचर में हर चीज़ आपकी फैसिलिटी के लिए, आपके लिए, आप धरती पे रह रहे हैं, आपको खाना मिल रहा है, पीना मिल रहा है, वहाँ से कपड़ा मिल रहा है आपको, वहाँ you know सारा कुछ जो भी खाने के पदार्थ है, ठीक है, सब्जियाँ, फल, ये वो।
अब आप सोच के चलिए, this is how nature works. एक पंछी भी है ना तो वो भी चहचहाते हैं तो आपको म्यूज़िक मिलता है, कुछ भी एनीथिंग आप जो भी है वो जो नेचुरल है, it's always giving in nature, always giving giving. तो वो परमात्मा से उनको ये चीज़ मिली है, ठीक है, क्योंकि ये नेचर, ये भगवान ने क्रिएट किया है हमारे लिए, इतना प्यारा सब कुछ, फल फूल पंछी, सूरज चांद सितारे, ये सब गुरुजी महाराज ने, शिव ने, भोलेनाथ ने ये सृष्टि प्रकट की है हमारे लिए और वो सब कुछ हमें वो प्रोवाइड कर रही है। तो सिमिलरली गुरुजी हम हमको ये कहते हैं कि हमारा व्यक्तित्व भी ऐसा ही बनना चाहिए। It's a very heavy word, I I know, पर जब सीरियसली गुरुजी महाराज हमें सिर्फ यही सिखाते हैं कि देखो नेचर में हर चीज़ है और वो हर चीज़ हमको कुछ ना कुछ प्रोवाइड कर रही है, तो हमारा भी नेचर ऐसा होना चाहिए कि जब हम किसी से मिलते हैं हमारे माइंड में ये नहीं आना चाहिए कि वो हमें क्या दे रहा है। और फिर हम जब एक्सपेक्टेशन आ जाती है तो हम गुस्से में आ जाते हैं, उसने नहीं दिया तो मैं क्यों दूँ, उसने नहीं बुलाया तो मैं क्यों बुलाऊँ, उसने नहीं ये किया तो मैं क्यों करूँ, मैं तो उल्टा दो कदम आगे बढ़ के मिसबिहेव करूँगा, मैं तो दो कदम आगे बढ़ के उनको कुछ, you know, जब हम एक्सपेक्ट करना शुरू कर देते हैं तो सारी चीज़ें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। बट अगर हम नेचर नेचर को हम क्लोजली अगर फॉलो करें, क्योंकि ये नेचर हमारे गुरुजी महाराज ने बनाई है, तो अगर हम नेचर को क्लोजली हम जब देख बैठेंगे ना, सोचेंगे, क्योंकि हम बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं, बहुत ज़्यादा हम ये सोचते हैं कि क्या है क्या है, एक दिन सूरज ना निकले तो क्या होगा, सोच के देखें, ठीक है। अंधेरी रात में चांद नहीं दिखाई देता तो हम देखिए हर चीज़ का ना एक वक्त होता है शाइन करने का। अब वही चांद आपको करवा चौथ पे बड़ा सुंदर लगता है और आप पूजा करते हैं, वेट करते हैं, पूर्णमासी पे आप वेट करते हैं, पूजा करते हैं, आगे पीछे हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते, है ना। कि किसी दिन बहुत ज़्यादा देखिए ठंड होती है तो हम उसी सूरज देवता का इंतज़ार करते हैं कि कब वो निकलेगा, कब हमें गर्माहट मिलेगी, है ना। हम वेट करते हैं, अगर चार दिन बारिश पड़ जाए तो हम वेट करते हैं कि सूरज कब निकलेगा। तो हर चीज़ का एक वक्त है जो गुरुजी महाराज ने तय किया हुआ है कि हर चीज़ अपने वक्त पे शाइन करती है। कितनी ब्यूटीफुल हमारी नेचर है, प्रकृति है, कैसे सब कुछ चल रहा है, कैसे सब कुछ अपने टाइम पे, you know, कैसे भगवान ने कैसे सृष्टि रची हुई है कि हर चीज़ का एक टाइमिंग है और कितने आराम से, कितने आराम से आ, सारी सृष्टि चल रही है, मैनेज, you know, उनको पता है सूरज कभी आ, मतलब जब आ, शाम को डूबने का टाइम होता है तो वो आराम से अपना <laughs> काम किया और चले, क्योंकि सुबह दोबारा आना है। चाँद को पता है कि मैंने रात को निकलना है, ठीक है। सब कुछ everything is so perfect, working in a perfect manner, क्योंकि भगवान ने सृष्टि रची है, क्योंकि वो भगवान को फॉलो कर रहे हैं, उनके हुक्म को फॉलो कर रहे हैं। तो गुरुजी ने ये बताया कि अगर सब फॉलो कर रहे हैं, मैंने ह्यूमन बींग्स को भी बनाया है। Human being is a beautiful creation of God. तो अगर मैंने तुमको, भगवान ये कहते हैं कि अगर मैंने सृष्टि रची, अगर मैंने ह्यूमन बींग्स को बनाया है, तो ह्यूमन बींग्स ऐसे क्यों नहीं चल सकते, वो ये चीज़ फॉलो क्यों नहीं कर सकते? हमने पूछा कि गुरुजी ये वो क्या चीज़ है? वो यही चीज़ है कि आप देखिए कि जैसे मैं बोल रही थी, जैसे गुरुजी बोल रहे थे कि जब आप चंदन को हाथ लगाते हैं तो वो खुशबू देता है, आप फूल को हाथ लगाते हैं तो वो खुशबू देता है, सूरज गर्माहट देता है, चाँद ठंडक देता है, ये प्रकृति हमें फल फूल देती है, हवा देती है, बादल हमें बरसात देते हैं, झरने हमें पानी देते हैं, हमें हर कोई देता ही देता है। तो हम परमात्मा परमात्मा ये सब कुछ नेचर में देता है ना, क्योंकि वो परमात्मा से सब कुछ मांग रहे हैं, वो सब कुछ परमात्मा से कनेक्टेड है, सब कुछ वहाँ से आ रहा है। तो हम उनको गुरु जी के सामने सिर्फ अपना सिर झुकाएं और हमेशा गिविंग नेचर बने। हम ये सोचें कि हम क्या कर सकते हैं। तो आधी से ज़्यादा, मतलब आधी से ज़्यादा जो प्रॉब्लम्स हैं हमारी, आधी से ज़्यादा जो हमारी जो सिचुएशंस हैं वो इसी में ही ठीक हो जाएं, क्योंकि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो, तो घूम फिर के मैं वहीं आ जाती हूँ कि होली, सच्ची होली इसे ही कहते हैं कि हम भगवान के रंग में रंग जाएं, हम एक दूसरे के साथ मिल के, जैसे पहले पहले ज़माने में होली खेला करते थे जब हम बचपन में थे ना, तो मुझे याद है वो, तब ये सब कुछ नहीं होता था, तब बहुत अपनापन होता था, तो आपस में होली खेलते थे, एक दूसरे को रंग लिखाते थे। तो वो रंगों का क्या मकसद होता है कि आपको चेहरे नहीं दिखते, आपको सिर्फ रंग दिखते हैं, लाल, पीले, नीले, हरे, सफ़ेद, गुलाबी, सब रंग के, बस रंग है। रंग मतलब ब्यूटी, मतलब नेचर, मतलब प्यार, सब कुछ, तो रंग ही रंग दिखते हैं। तो सिमिलरली जब हम गुरु जी के साथ कनेक्ट कर लेते हैं तो बस फिर हम गुरु जी के हो जाते हैं, उनके रंग में रंग जाते हैं। फिर if and buts नहीं रह जाती, फिर एक्सपेक्टेशन सिर्फ परमात्मा से रह जाती हैं। और फिर हम ये सोचें कि जब हम आ, किसी से मिले तो हमारे मन में यही आना चाहिए कि हमें सामने वाले से कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना, चाहे वो कोई भी है, हमें सिर्फ परमात्मा से कनेक्टेड रहना है। वो दे रहे हैं, हम भी नेचर का ही तो पार्ट है, हम भी तो यूनिवर्स का ही पार्ट है, हम भी गॉड की क्रिएशन है। और हमें ये समझना चाहिए कि अगर भगवान ने इतना सब कुछ अच्छा बनाया है तो हमें सिर्फ गुरुजी से माफ़ी मांगनी चाहिए जो भी हमसे पास्ट में हुआ, और हमें शुक्राना करना चाहिए कि गुरुजी अनंतम शुक्राना, हम भी क्रिएशन है आपकी। एवरीबडी इज़ ब्यूटीफुल, हर किसी में क्वालिटी है, हर किसी में ब्यूटी है, क्योंकि हम शिव शक्ति का अंश हैं।
वो हमें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, उन्होंने हमारी सहूलत के लिए हर चीज़ बनाई हुई है, उन्होंने हमारी सहूलत के लिए हर चीज़ प्रोवाइड की हुई है इन दिस नेचर. तो अगर हम नेचर को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दें, ठीक है, अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना शुरू कर दें, अगर हम एक साथ एक दूसरे को ये नहीं कि एक्सपेक्ट सामने वाले से आप जब भी मिले तो आप ये सोचें कि वो क्या दे रहा है, इनफैक्ट ये सोचें, ठीक है, देने वाले हम नहीं होते हैं। फूल या आपने कभी किसी नेचर, जो भी नेचर में होती हैं चीज़ें, आपने उनको कभी घमंड करते देखा है कि फूल कहे कि मैं तो you know मैं तो बड़ी खुशबू देता हूँ, है ना? या चंदन की लकड़ी अपने आप पे घमंड कर रही है कि वो कितनी खुशबूदार है, या जो भी है एक्स वाई जेड नेचर में जो जो भी है। So it it is such a beautiful message. मतलब ऐसा लग रहा है कि, कि परमात्मा ने हर चीज़ में इतनी सुंदरता भरी हुई है, इतनी खुशबू भरी हुई है, इतनी खुशी भरी हुई है कि इट्स ओवरवेलमिंग. हमारे लिए सब कुछ बनाया है परमात्मा ने, ह्यूमन बींग्स के लिए ये सब कुछ बनाया है। वाओ, मतलब हम इतने स्पेशल हैं भगवान के लिए, हम हमें वो इतना प्यार करते हैं। चैलेंजेस तो देखिए आते रहते हैं, क्योंकि कॉम्प्लेक्स हम लोग बना लेते हैं ना लाइफ को बहुत ज़्यादा, हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। भगवान ने तो हमें बच्चा ही बनाया ना, तो अगर उस तरीके से ही हम चलते रहे तो अच्छा रहता है। जहाँ हम ज़्यादा दिमाग लगाना शुरू कर देते हैं वहाँ सिचुएशन जो है वो कॉम्प्लेक्स होनी शुरू हो जाती है। तो शुक्राना गुरुजी का, आज गुरुजी ने बहुत बहुत प्यारा मैसेज दिया है कि we all are like part of this beautiful creation universe, ठीक है, और हम सब uh, यहाँ बस आए हैं, ठीक है, और ये गुरुजी हमें ऑल द टाइम ब्लेस कर रहे हैं हमारे लिए, और हर चीज़ हर चीज़ उन्होंने एक परफेक्ट टाइमिंग बनाई हुई है, जैसे कि सृष्टि में हर चीज़ की परफेक्ट टाइमिंग है, ठीक है। फल पक जाता है, गिर जाता है, ठीक है, या आप कुछ भी देख लीजिए, पत्ते, ठीक है, सूख जाते हैं, नए पत्ते आ जाते हैं, ठीक है, लेट गो, ये पार्ट ऑफ नेचर है। कभी रेनी सीज़न आ गया, कभी ड्राई सीज़न आ गया, कभी ठंडा आ गया तो कभी गर्म हो गया, तो सब कुछ जो सृष्टि है वो परमात्मा के उसमें बैलेंस में बहुत अच्छे से चल रही है और तभी सब कुछ अच्छा है। लेकिन हम लोग कॉम्प्लेक्स, हम लोग हर चीज़ ख़राब करते हैं। ह्यूमंस मतलब टेंडेंसी होती है कि हम लोग हर चीज़ ख़राब करनी शुरू कर देते हैं, गंदगी फैलाना या प्रॉब्लम्स क्रिएट करना, या मतलब ये सारी तो चीज़ें आती हैं ना जब हम धीरे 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 बड़े होते जाते हैं, ठीक है, कि जो भी, तो हमें सिर्फ यही कोशिश करनी चाहिए एटलीस्ट कि हम जैसे बच्चे हैं ना, कोमल साफ मन के, या बस बस वैसे बन के रहें, हम ज़्यादा दिमाग ना ही लगाएं। और स्पेशली गुरुजी महाराज तो बिल्कुल मना करते हैं।
तो उनकी रज़ा में रहना और जैसे वो कहें वैसे चलना टफ होता है, कई बारी बहुत टफ होता है। लेकिन आप सिर्फ, आप देखिए, आप किसी को मिल रहे हैं, कोई स्ट्रेंजर है, को कोई भी है, और आप किसी को भी मिल रहे हैं, और आप जब मिल रहे हैं आप ये सोच के चलिए कि आप एटलीस्ट अगर कुछ नहीं कर सकते तो आप दो बोल अच्छे तो बोल ही सकते हैं, या कम से कम आप एटलीस्ट कुछ पॉजिटिव या गुरुजी का सत्संग ही हम शेयर कर लें, बाकी गुरुजी जाने। और गुरुजी कितनी बार कहते हैं कि अगर कोई प्रॉब्लम है, अगर किसी ने कुछ गलत बोला है, <clears throat> अगर किसी ने कुछ आ, कुछ भी आपके लिए कोई बुरा सोच रहा है तो वो उनकी सोच है, जाने दो उनको, मैं देख लूँगा। अगर कोई बुरा कर रहा है इंटेंशनली या कुछ कोई बोल रहा है तो जाने दो उनको, मैं हूँ देखने के लिए। तो गुरुजी आप हमें इतने प्यारे प्यारे मैसेज देते हो, आप हमें इतना इतना सब कुछ हमें सिखाते हो गुरुजी, बस हम हमें थोड़ी सी सद्बुद्धि भी देना कि आप जो बताते हो हम उस पर चलें। बस गुरुजी महाराज से यही प्रार्थना है, यही प्रार्थना है गुरुजी कि जो आप हमें दिखाना चाह रहे हो हम वो देख पाएँ और फिर हम उस पर अमल भी कर पाएँ। गुरुजी साइंस देते हैं एवरी टाइम, एवरी टाइम, हर पल आपके साथ होते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर होता है। हम हम ना बहुत बहुत जल्दी पैनिक हो जाते हैं, आजमाने लग जाते हैं कि अच्छा जी ऐसे हो, करके दिखाएंगे गुरुजी तो मैं मानूंगी या तो मैं मानूंगा, लेकिन नहीं, गुरुजी साक्षात हैं, वो परमात्मा है, वो हैं और वो हमारे साथ हैं, हमारे अंग संग हैं, वो हमें हर पल सुन रहे हैं। He is the creator, creator है वो। तो जितना भी हम गुरुजी के लिए आ, मैं क्या बोलूँ कि जैसे मैं स्टार्टिंग में बोल रही थी कि कभी-कभी हमारे पास वर्ड्स नहीं होते गुरुजी कि हम डिस्क्राइब कर सकें, क्या हम डिस्क्राइब करें। हम सिर्फ ये बोल सकते हैं कि कि जिस दिन गुरुजी हमें अपना लेते हैं, हमें चरणों में जगह देते हैं, तो उस दिन ब्लेस, बस ब्लेसिंग्स शुरू हो जाती हैं। और सब कहते हैं ये कि जब आप गुरुजी से अटैच करते हो, अटैच होते हो, तो आपका जो लाइफ का जो ग्राफ होता है वो ऊपर की तरफ जा। आपने कभी ग्राफ देखा है ना, ग्राफ कैसा होता है? अगर आप, हम टोटल में देखते हैं ना ग्राफ जब ऊपर की तरफ बढ़ रहा होता है, अब ऐसा तो है नहीं कि वो ऐसे ही चला जाएगा, नहीं, उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, लेकिन ग्राफ ऊपर की तरफ जा रहा है और वो जाता ही है, जाएगा ही। लेकिन गुरुजी बीच में टेस्ट भी तो लेते हैं ना, ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक ग्राफ का एक पिक्चर लो और वो ऐसे ही होगा। No, it's like zig zag zig, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी उतार चढ़ाव। बच्चों की किताब में वो ग्राफ बने होते हैं ना, तो दिस इज़ द रियलिटी. तो गुरुजी हमें यही सिखाते हैं कि ग्राफ तो थोड़ा बहुत तो होता रहता है ना, हार्ट बीट भी आपने <laughs> कभी देखी हो, हार्ट बीट देखी है ना, ऐसे हो गई तो ऐसे चलती रहनी चाहिए। तो कुछ ना कुछ तो गुरुजी हमें वो टेस्ट भी <laughs> देते रहते हैं बीच बीच में, और वो ज़रूरी भी है क्योंकि टेस्ट होंगे तो तभी तो हम वो क्लियर करेंगे, और तभी तो फिर हम नेक्स्ट क्लास में जाएंगे, और तभी तो गुरुजी हमें शाबाश देंगे, वाह पुत्तर जी बड़ा वधिया कीता है। तो उसकी खुशी एक अलग डिफरेंट होती है, उसकी खुशी दुगनी होती है। तो गुरुजी हमें सिखाते रहते हैं ऑल द टाइम. और आ, हर दिन तो मैं वही बोलती हूँ ना कि हर दिन सत्संग है। आपका कुछ खाने का मन कर रहा है, आपका कुछ, मैं आपको एक बार बात बताती हूँ। देखिए लेडीज़ के लिए ना मतलब सूट है ना, मैं ना एक दिन किसी लेडी का सत्संग सुन रही थी, ये बहुत पुरानी बात है, बहुत पुरानी। तो उन्होंने एक सूट पहना हुआ था और मेरा, मैं सत्संग सुन रही थी, मेरा ध्यान उनके ना सूट पे था। तो आ, मैं कह रही थी वाह गुरुजी कितना सुंदर सूट है, और गुरुजी ने एग्जैक्टली सूट थोड़े दिन के बाद वो मुझे दिलवा दिया। तो इसका मतलब क्या है, गुरुजी ये कहते हैं कि असली चीज़ तो मुझसे कोई मांगता ही नहीं है। चीज़ें तो वही बात हो गई ना कि प्रकृति है, सब कुछ है, गुरुजी ने हमारे लिए ऑलरेडी अवेलेबल सब कुछ किया हुआ है। आपके माइंड में आया तो वो आज नहीं तो कल अगर गुरुजी की मर्ज़ी होगी तो वो ज़रूर पूरा करेंगे। लेकिन मैटर क्या करता है, असली चीज़ क्या है कि परमात्मा, परमात्मा परमात्मा को, परमात्मा को ही परमात्मा से मांगना कि हम सिर्फ गुरु जी आपको मांगते हैं, आपकी भक्ति, आपका प्यार, और आपके चरणों में रहें, आपकी सेवा में रहें। एक बड़ी छोटी सुन, बड़ी एक इमोशनल सी साखी है, कल मैं सुन रही थी आ, कि एक गुरु थे और उनके शिष्य थे, तो वो बड़ी भक्ति करते थे। तो उन्होंने बोला, शायद आप लोगों ने भी सुनी होगी, तो वो बड़े खुश हुए और उन्होंने बोला कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए, मुझे नाम नहीं याद, उन्होंने बोला कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें क्या बख्शिश चाहिए, क्या चाहिए तुम्हें। तो वो जो बंदा था उसने बोला कि गुरुजी मैनू तो नहीं पता। तो कहते चलो ठीक है, वो गुरुजी कहते उनके कि चलो ठीक है फिर ऐदा करो तुसी फैमिली नाल डिस्कस करके आओ कि की चाहिए। तो वो घर चला गया, माँ से पूछा तो उन्होंने बोला कि मकान मांग ले, बीवी से बोला तो उन्होंने ये मांग आ, ये मांग लो वो मांग लो, और हाँ एंड में बीवी से पूछा तो उन्होंने बोला कि कुछ छोटा मत मांग लेना, बड़ा मांगना। तो फिर बेटी के पास गए, छोटी सी बेटी थी, तो उन्होंने कहा कि आ, आ, क्या कहते हैं पिताजी भगवान से मांग रहे हो तो कुछ अच्छा ही मांगना। तो उन्होंने बोला कि चलो तुम ही चल पड़ो मेरे साथ, तुम ही चल पड़ो मेरे साथ और तुम ही मांगना परमात्मा से। तो जब मांगा, जब वो छोटी सी उनकी डॉटर बेटी थी जो छः सात साल की, वो जब गई अपने अपने जो पिता के साथ और जब गुरुजी के सामने गई तो उन्होंने बोला कि बेटे बताओ क्या चाहिए? तो उन्होंने बोला कि आप, छोटी सी बेटी ने कि आपकी बहुत कृपा है, आपकी बहुत कृपा है, आप जो भी आप देते हो आपका ही दिया हम खा रहे हैं, लेकिन आप इतनी कृपा करना कि अगर कभी रोटी नहीं मिले दो दिन और आप हमें सब्र बख्शना और तब भी हमारे मुंह से शुक्राना ही निकले, इतना शुक्राना निकले। तो वो सुनकर वो इतने प्रसन्न हुए, उनके गुरुदेव इतने प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा कि बेटा जाओ, तुम्हारे घर में कभी बरकत की कमी नहीं होएगी, कभी भी नहीं, तुम्हारे घर में जो भी आएगा वो भी कभी भूखा नहीं जाएगा। इतने वो प्रसन्न हुए एक छोटी सी बच्ची का वो आंसर सुन के। मुझे पूरी नहीं आता, आपने शायद ये सुनी होगी, बड़ी सुंदर साखी थी, बड़ी सुंदर, इमोशनल, जिस तरीके से वो सुना रहे थे इट वॉज़ वेरी इमोशनल. तो शुक्राना बहुत ज़रूरी है, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है शुक्राना, हर पल में, हर पल में, कि गुरुजी कुछ भी हो जाए हमें पता है, क्योंकि शुक्राना का मतलब विश्वास, कि हम अपने परमात्मा में पूर्ण विश्वास रख रहे हैं कि वो उनकी प्लानिंग जो चल रही है वो हमारे भले के लिए चल रही है और इसलिए हम उनको ग्रैटिट्यूड पे कर रहे हैं, इसलिए हम उनको हर चीज़ के लिए शुक्राना बोल रहे हैं कि गुरुजी आपका अनंतम शुक्राना, क्योंकि हम बहुत खुश हैं, क्योंकि आप हमें हर चीज़ जो हमारे लिए ठीक होगी आप वही कर रहे हो और हमें आपके ऊपर पूरा भरोसा है। तो ये विश्वास है, ये पूरा अपने परमात्मा पे पूरा सरेंडर है और इसी में ही I think जिसे हम पूर्ण, जिसे कहते हैं ना पूर्ण, जो हम सरेंडर कहते हैं वही चीज़ है। तो वो होना बहुत ज़रूरी है। धीरे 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 इट्स लाइक अ जर्नी कि धीरे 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 हम गुरुजी महाराज से अटैच होते जाते हैं। जैसे जैसे गुरुजी के नज़दीक जाते जाते हैं वैसे वैसे हमारे जो नेगेटिविटी होती है या यूँ कह लीजिए जो हमारी लाइफ में जो you know जो गंदगी के जो जाले लगे होते हैं ना वो उतरते जाते हैं, गुरुजी क्लीन करते जाते हैं। टाइम लगता है, टाइम तो पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है पेशेंस रखना। और गुरुजी वो सिखाते हैं और गुरुजी गुस्सा भी करते हैं, ऐसी बात नहीं है कि अगर हम कुछ गलत बोल रहे हैं या आ, blessings, it's about कि Guruji is for everybody, वो सबके हैं, वो सिर्फ आपके मेरे नहीं, वो सबके हैं, सबके, गुरुजी सबके हैं। और जब गुरुजी सबके होते हैं तो गुरुजी महाराज देखते हैं कहीं मेरा भगत तो कुछ गलती नहीं कर रहा, कहीं वो भटक तो नहीं रहा। तो जब हम भटकने लगते हैं तो वो फिर कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं कि हम रास्ते पे आ जाते हैं, या हमें रियलाइज़ हो जाता है। और रियलाइज़ कौन करवाता है? गुरुजी महाराज। सो अनंतम शुक्राना गुरुजी, आपका बहुत बहुत शुक्राना जो आप हर पल हमारे साथ रहते हो। आ, होली का त्यौहार है ना, तो एक छोटा सा दो लाइनें भजन, क्योंकि गुरुजी महाराज, गुरुजी महाराज धन भाग हमारे जो हम आपके सहारे, और गुरुजी महाराज की मर्ज़ी है देखो, लेकिन हम तो गुरुजी महाराज को इनविटेशन देते कि गुरुजी महाराज होली का त्यौहार है, आप दर्शन दीजिए, ठीक है, अरदास ही कर सकते हैं हम तो। ਕੱਖਾਂ दी कुली साडा रैन बसेरा, ਕੱਖਾਂ दी कुली साडा रैन बसेरा, गुरु उच्चियां मोहल्लियां चों आया, कि तिला तिला रंग आ गया, जदों पैर सजन कर पाया, कि तिला तिला रंग आ गया। ਕੱਖਾਂ दी कुली साडा रैन बसेरा, ਕੱਖਾਂ दी कुली साडा रैन बसेरा, गुरु उच्चियां मोहल्लियां चों आया, कि तिला तिला रंग आ गया, जदों पैर सजन कर पाया, कि तिला तिला रंग आ गया। सो हम सब तैयारी करेंगे, सब ऑफ कोर्स कर रहे हैं, होली है, ठीक है, और गुरुजी महाराज किस रूप में आ जाए तो हमें पता नहीं, किस रूप में आ जाए हमें नहीं पता, तो हम तैयारी करें, सफाई करें, अच्छी अच्छी मिठाई लेके आएँ, जो भी आपको पसंद है, जो गुरुजी महाराज को पसंद है, और गुरुजी महाराज के लिए <laughs> आसन बिछा के रखें कि गुरुजी महाराज कब किस रूप में आ जाए ये हमें नहीं पता। सो, सबको एक बार फिर से हैप्पी होली, होली की बहुत बहुत मुबारक हो। और गुरुजी महाराज आप बस यूँ ही सबको, हम सबको ब्लेसिंग्स देते रहें और हमें सही रास्ता दिखाते रहें। और अगर कोई गलती हुई हो गुरुजी तो क्षमा करना, जो बुलवाते हो आप बुलवाते हो, और सारी संगत को भी, और सबको जय गुरुजी। और गुरुजी आप आपसे आज्ञा लेते हैं, जब आप नेक्स्ट टाइम बोलोगे तो हम हाजिर होंगे। और सारी संगत को भी प्यार भरी जय गुरुजी, उमा आंटी जय गुरुजी, और मधु आंटी जय गुरुजी, शिवालिका आंटी जय गुरुजी, ज्योति आंटी जय गुरुजी, अनु आंटी जय गुरुजी, सारी प्यारी प्यारी संगत को जय गुरु जी सबको, और जिनके कमेंट्स का मैं रिप्लाई नहीं कर पाई उन सबको भी जय गुरु जी। और अब मैं आज्ञा लेती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।